Hello friends, आप सब कैसे हो? आज मैं आपको बोट नेक बनाना बताऊंगी। अब हम कपड़े को सीधा कर लेते हैं और ये आगे का पार्ट है। ये मैंने पेपर कैनवास लिया है, इसे फोल्ड करेंगे। इधर से बंद हिस्सा है और इधर से ओपन हिस्सा है। ये देखो बंद हिस्सा है यहाँ से। देखिए एक बार फिर से चेक कर लेते हैं हम। चौड़ाई हम चार इंच पर रखेंगे और साढ़े तीन इंच पर हम लंबाई रखने वाले हैं बोट नेक की। अब हमने जो निशान लगाया है उसे हम शेप देंगे, गोल शेप। एक इंच का एक्स्ट्रा रखना है हमें कैनवास। अब हम कटिंग कर लेंगे। ये देखिए बोट नेक शेप हमारा कट चुका है। अब हमें इसे एक कपड़े के ऊपर रखना है। हमें कपड़े के रॉन्ग साइड से रखना है और जो सीधा कपड़ा है वो नीचे साइड होना चाहिए। अब प्रेस कर लेंगे हम। मैंने इस कपड़े पर प्रेस कर ली है, ये देखिए। अब कटिंग कर लेंगे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है। अब हम सिलाई लगाएंगे। अब हम कुर्ती का कपड़ा लेंगे। ये अम्ब्रेला कुर्ती का ऊपर वाला हिस्सा है। अब हम निशान लगा लेंगे बीच में और यहाँ पर हम एक कट लगा लेंगे हल्का सा, और जो बोट नेक कटा है उसके ऊपर भी हम कट लगा लेंगे और बीच में हम चौक का निशान लगा लेंगे। ये देखिए, अब इसके ऊपर हम बोट नेक का शेप रखेंगे। इस प्रकार से आपको रखना है। दोनों डॉट हमारे सेम होना चाहिए, ऊपर का कटिंग करा भी और जो चौक से निशान लगाए वो भी सेम होना चाहिए। पिन अप कर लेंगे। अब हम सिलाई लगाएंगे। अब हमने सिलाई लगा ली है।
जहाँ मैं आपको चौक का निशान लगा रही हूँ वहीं से हमें कटिंग करना है। अब हम कट लगाएंगे। ये कट लगाना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी कुछ पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक कीजिएगा। हमारा बोट नेक तैयार हो चुका है बहुत ही इजी तरीके से। Thank you.